Hello student, welcome again in new class. तो स्टूडेंट्स, आज की जो हमारी क्लास है वो एट्थ क्लास के स्टूडेंट्स के लिए। तो आज हम एट्थ क्लास के स्टूडेंट के लिए math की जो क्लास रखेंगे, math की क्लास में तो math का जो सेकंड चैप्टर है उसको करने वाले हैं। तो सेकंड चैप्टर में जो पहली एक्सरसाइज है 2.1, हम उसको कम्प्लीटली सोल्व करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं, मैं हूं प्रमोद, प्रमोद RAJPUT, और आप देख रहे हैं RAJPUT Education चैनल। तो बने रहिए मेरे साथ, तो स्टार्ट करते हैं। तो स्टूडेंट, मैं पहले आपको बता दूं कि एक्सरसाइज जो 2.1 है ये बिल्कुल आसान है, बिल्कुल ईजी है, लेकिन इनका जो basic concept है एक्सरसाइज से पहले अगर हम वो समझ लें तो नेक्स्ट जो इस चैप्टर में एक्सरसाइज है 2.2, 2.3, 2.4, वो आपके लिए और भी ईजी हो जाएगी। और ये भी ध्यान रखिएगा, ये जो basic concept है आपको नाइन्थ और टेंथ में भी काम आने वाला है। तो चलिए पहले इस एक्सरसाइज से पहले इसका basic concept समझते हैं। तो नाम से ही स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो देखते हैं चैप्टर का नाम, linear equation in one variable. Linear का मतलब हिंदी में रेखिक होता है, यानी कि जो आप ग्राफ पे दिखा सकते हैं। equation समीकरण को कहते हैं हिंदी में। और वन वेरिएबल, तो वेरिएबल का मतलब होता है वो वैल्यू जिसकी हर क्वेश्चन में जो है वो नंबर या वो अल्फ़ाबेट जिसकी हर क्वेश्चन में वैल्यू जो है बदल जाती है। तो चलिए इसको एक समीकरण के हिसाब से या इसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले अगर स्टार्ट करें तो आपको इस एक्सरसाइज में क्वेश्चन कुछ इस तरह से मिलेंगे, जैसे two x plus three is equal to four. अब अगर आप ध्यान से देखें तो ये इक्वल का साइन जो है इसमें एक लेफ्ट साइड में एक equation है और राइट साइड में। तो राइट साइड को हम लिखते हैं राइट हैंड साइड, और लेफ्ट साइड की equation को हम लिखेंगे, लेफ्ट साइड को हम लिखेंगे लेफ्ट हैंड साइड। तो ये इक्वल के दोनों साइड में, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड। तो इसको समझना ज़रूरी है। तो जब हम इसको equation को सोल्व करेंगे तो लेफ्ट से राइट में हमें कुछ नंबर लाने पड़ेंगे और राइट से लेफ्ट में कुछ डिजिट्स या नंबर लाने पड़ते हैं। तो जब हम इंटरचेंज करते हैं इनको, तो इनके साथ में इनका जो साइन होता है वो रिवर्स हो जाता है, उल्टा हो जाता है, यानी कि बदल जाता है। तो किस तरह से बदलेगा पहले उसी को समझ लेते हैं। चलिए, अगर लेफ्ट हैंड में प्लस का साइन है तो राइट हैंड में आके माइनस हो जाएगा। इसी तरह से अगर लेफ्ट में माइनस का साइन है तो राइट साइड में जब आप उस नंबर को लाएंगे तो वो प्लस हो जाएगा। इसके अलावा अगर कोई साइन मल्टीप्लाई का है किसी नंबर के साथ तो मल्टीप्लाई का साइन इधर आके डिवाइड होगा। मल्टीप्लाई का डिवाइड का मीनिंग क्या हुआ, अगर आपको कोई नंबर इधर मल्टीप्लाई करना है तो उस नंबर को जब आप इधर रिप्लेस करेंगे तो उसको फिर आपको डिवाइड करना होगा। और इसी तरह से अगर कोई साइन इधर डिवाइड का है यानी कि नंबर डिवाइड होना है तो इस तरफ जब आप उसको लाएंगे तो फिर आप उसे मल्टीप्लाई करेंगे।
तो ये basic concept है इसका, left hand side and right hand side. तो प्लस का माइनस होगा, माइनस का प्लस, मल्टीप्लाई को डिवाइड करते हैं और डिवाइड को मल्टीप्लाई। अब वेरिएबल को समझते हैं कि वेरिएबल क्या है। अब देखिए, जैसे मैंने भी आपको लिख के बताया टू एक्स। अब हम जानते हैं इसमें दो चीज़ें हैं, पहला टू और दूसरा है एक्स। अब स्टूडेंट आप जानते हैं टू की वैल्यू हर क्वेश्चन में टू ही होती है, सेम होती है, उसमें कोई अंतर नहीं आता। लेकिन एक्स जो है, इसकी जो वैल्यू है ये हर क्वेश्चन के हिसाब से बदल जाती है, चेंज हो जाती है। तो एक्स है क्या? एक्स एक्चुअली एक ऐसा डिजिट हम मानते हैं, सपोज करते हैं, जैसे आप क्वेश्चन में भी लिखते हो let the suppose value of, तो एक्स इस तरह से आप मानते हैं। तो ये एक मानी गई वैल्यू होती है, इसमें आप एक्स भी मान सकते हैं, वाई भी मान सकते हैं और इसको जेड भी मान सकते हैं। यानी कि कोई ऐसी डिजिट, ऐसा कोई नंबर जो अभी आपको फ़िलहाल क्वेश्चन स्टार्ट करते हुए मालूम नहीं है, तो उसको आप एक संख्या एक्स वाई जेड इस तरह से मान लेते हैं और जब आपका सवाल पूरा सोल्व हो जाता है तो उसकी वैल्यू निकल आती है। यानी कि जहां आपने एक्स लिखा है उसकी जगह फिर आप उस नंबर को लिख सकते हैं। तो ये चेंज होता है हर क्वेश्चन में, तो इसीलिए इसको हम वेरिएबल कहते हैं। वेरिएबल, वेरिएबल को हिंदी में चर कहते हैं। चर मतलब एक ऐसी संख्या जिसका मान या वैल्यू बदल जाती है। तो दो तरह के, एक तो नंबर्स होते हैं, डिजिट जो हम बोलते हैं वन टू थ्री जो काउंटिंग होती है, और दूसरा जो तो अल्फ़ाबेट जैसे हम जानते हैं कि ए बी सी डी इस तरह से पूरे एक्स वाई जेड तक जो होते हैं। आप इसको एक सवाल के लिए क्वेश्चन करते हैं जिसमें आपको थोड़ा सा और ये क्लियर हो जाए। तो चलिए एक क्वेश्चन हम बनाते हैं, जैसे x minus seven is equal to three. अब इसमें आप देख सकते हैं लेफ्ट हैंड साइड, ये जो आपका इक्वल का साइन है, इसके इधर हमारा लेफ्ट हैंड साइड है और इधर राइट हैंड साइड है। इसको हम लिख सकते हैं लेफ्ट हैंड साइड और इसको राइट हैंड साइड। अब जिसकी हमें वैल्यू निकालनी है, तो किसकी वैल्यू निकालनी है हमें? एक्स की। एक्स क्या है? एक सपोज नंबर है जिसको हमने मान लिया है, तो इसको हम लेफ्ट हैंड साइड में ही रखेंगे और ये राइट हैंड साइड में थ्री है तो इसको पहले लिखेंगे। अब ये हमारा जो नंबर बचता है माइनस सेवन, इसको हम लेफ्ट साइड से राइट साइड में लाएंगे तो सेवन को सेवन लिखेंगे और साइन जो है माइनस का प्लस हो जाएगा। अब आपको ये मालूम है कि थ्री प्लस सेवन टेन हो गया और x की वैल्यू आती है टेन, तो हमारा आंसर है टेन, x की वैल्यू टेन। तो x की वैल्यू टेन का मीनिंग क्या हुआ? यानी कि जब हमने यहाँ पे जो x लिखा है इसकी जगह अगर अब हम टेन लिख दें और फिर माइनस सेवन लिखें इज इक्वल टू थ्री, तो टेन में से सेवन को माइनस करेंगे तो थ्री आएगा और इधर थ्री, तो दोनों इक्वल हो जाते हैं। तो यानी कि जो अल्फ़ाबेट्स एक्स वाई जेड होते हैं, जो वेरिएबल्स होते हैं, ये इस तरह से नंबर रखे जाते हैं जो आप सपोज करते हैं कि इस नंबर को रख के एक नंबर को हम मान के दूसरे नंबर को आसानी से निकाल सकते हैं। तो चलिए अब इसकी एक एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं।
तो स्टूडेंट जो पहला क्वेश्चन है 2.1 का, उसी से हम स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन देखिए आप, x minus two is equal to seven. तो ये हमारा लेफ्ट हैंड साइड और ये राइट हैंड साइड। तो अब सबसे पहले हमें ये देखना है कि किसकी वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है। तो x की, तो हम x, x को इधर ही रखते हैं, इक्वल के साइन के नीचे हम इक्वल का साइन लगाते हैं और पहले राइट हैंड साइड से जो सेवन है उसको इसी तरह से लिखते हैं। अब इधर लेफ्ट हैंड साइड में बचता है माइनस टू, तो माइनस टू को अगर हम इधर लिखते हैं तो ये हो जाएगा प्लस टू। अब सेवन और टू को प्लस करना है तो ये आंसर आएगा नाइन, तो x की वैल्यू हो गई नाइन और यही हमारा आंसर है। यानी कि इसका मतलब क्या हुआ, अगर x की जगह हम नाइन लिख दें तो ये equation जो पूरी इक्वल हो जाएगी, दोनों साइड से ये बराबर हो जाएगी। अब इस एक्सरसाइज में सिर्फ आपने जो बेसिक्स है उस concept को क्लियर करना है, यानी कि माइनस का प्लस होगा और प्लस का माइनस होगा, इसी तरह से मल्टीप्लाई और डिवाइड को भी। आप सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, तो सेकंड क्वेश्चन भी इसी तरह से है, y plus three is equal to ten. तो हम इसमें क्या करेंगे, हमें y की वैल्यू करनी है क्योंकि y जो है वेरिएबल है, वन वेरिएबल, तो y की वैल्यू निकालनी है तो y को हम लेफ्ट हैंड साइड में ही रखेंगे और पहले राइट हैंड साइड का जो नंबर है दस उसको लिखेंगे। उसके बाद जो माइनस प्लस थ्री है ये लेफ्ट हैंड साइड में, इसको हम इधर लाएंगे तो प्लस थ्री हो जाएगा माइनस थ्री। अब हमें क्या करना है, टेन से थ्री को माइनस करना है तो ये आंसर सेवन आएगा। तो यहाँ क्या होता है, y की वैल्यू हो गई सेवन, ये हमारा आंसर हो गया। इसी तरह से आप थर्ड क्वेश्चन को देखते हैं, तो थर्ड क्वेश्चन में six is equal to z plus में टू। अब इसमें देखिए आपका, अगर आप ध्यान दें तो वेरिएबल जो है लेफ्ट हैंड साइड में, तो इसको हम क्या कर सकते हैं, इंटरचेंज कर सकते हैं। हम इसको ऐसे लिख सकते हैं z plus two is equal to six. अब हमें जिसकी यानी कि z की जो वैल्यू निकालनी है वो अब लेफ्ट हैंड साइड में आ गया, तो जो क्वेश्चन दिया हुआ है उसको हमने नंबर को रिप्लेस कर लिया। अगर आप रिप्लेस नहीं भी करेंगे तो भी इसको ईजिली निकाल सकते हैं। तो अब हमारा क्वेश्चन बनता है z plus two is equal to six. तो z को हम लेफ्ट हैंड साइड में ही रखेंगे, इक्वल के साइन के नीचे इक्वल का साइन लगाएंगे और राइट हैंड साइड में पहले सिक्स है तो सिक्स ही लिखेंगे। अब प्लस टू का इधर जाके माइनस टू हो जाएगा, तो सिक्स में से टू को माइनस करेंगे तो फोर, और ये हमारी z की वैल्यू आती है, तो z is equal to four. चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसी तरह से। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में जो हमारा फोर्थ क्वेश्चन है उसको सोल्व करते हैं। तो फोर्थ क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, three by seven plus x is equal to seventeen by seven. तो हमें इसमें x की वैल्यू निकालनी है, तो x को ऐसे ही लिख देते हैं, इक्वल का साइन लगाते हैं। तो पहले जो राइट हैंड साइड में सेवनटीन अपॉन सेवन है इसको ऐसे लिखा। अब इधर लेफ्ट साइड में जो बचता है थ्री बाई सेवन, इसको हम इस तरफ लाएंगे तो थ्री बाई सेवन। अब यहाँ कोई साइन नहीं है तो इसका मतलब प्लस होता है, तो प्लस को हम इधर माइनस करेंगे।
अब हम इसको माइनस करते हैं तो सेवन और सेवन ये नंबर जो है Rational number जो है इनका एलसीएम निकालना होगा तो सेवन और सेवन सेम नंबर है तो हम इसको ऐसे ही लिख सकते हैं। अब सेवनटीन माइनस थ्री ये x की वैल्यू, अब इसको माइनस करते हैं तो सेवनटीन में से थ्री को माइनस करना है तो ये हमारा आंसर आता है फोर्टीन बाय सेवन एक्स। अब ये कैंसिल हो सकता है, सेवन वन जा सेवन और सेवन टू जा, तो हमारा आंसर आता है टू बाय वन। तो ये हमारा आंसर बनता है, एक्स की वैल्यू आती है। अब इसके बाद फिफ्थ क्वेश्चन है, तो इसी तरह से हम फिफ्थ क्वेश्चन को भी सोल्व करते हैं। तो फिफ्थ क्वेश्चन देखिए क्या है, six x is equal to twelve. तो सिक्स एक्स, अब आप यहाँ ध्यान से देखेंगे तो सिक्स एक्स के बीच में कोई साइन नहीं है, तो जब इस तरह से नंबर लिखे होते हैं तो इसका मतलब होता है कि उनको आपस में मल्टीप्लाई करना है। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं सिक्स मल्टीप्लाई एक्स, तो सिक्स एक्स, तो एक्स हम इधर लिखते हैं और ट्वेल्व लिखते हैं। अब ये इधर मल्टीप्लाई है तो इधर ला के हम क्या करेंगे इसको डिवाइड, और डिवाइड का आपको मालूम है, इसको हम इसे नीचे लिखेंगे। तो x is equal to twelve by six. अब ये कैंसिल हो सकता है तो सिक्स के टेबल से सिक्स वन जा और सिक्स टू जा, तो x की वैल्यू हमारी आती है टू बाय वन। तो ये हमारा आंसर होता है x is equal to two by one. तो ये हमारा फिफ्थ क्वेश्चन हो गया। इसके बाद जो हम सिक्स क्वेश्चन देखते हैं, तो सिक्स क्वेश्चन में अगर आप देखें तो क्वेश्चन क्या है, t by five is equal to ten. इसको हम टी अपॉन फाइव भी बोल सकते हैं, बाय भी बोल सकते हैं, इज इक्वल टू टेन। इसमें अगर आप देखिए लेफ्ट हैंड साइड में टी बाय फाइव, तो टी अपॉन या बाय जो बोलते हैं फाइव, तो ये डिवाइड है, यानी कि टी को डिवाइड करना है फाइव से। तो अगर ये डिवाइड है इधर तो ये राइट हैंड साइड में जाके मल्टीप्लाई होगा। तो हम इधर टी को इधर रखते हैं इज इक्वल टू टेन, और ये जो फाइव है इसको हम इधर जाके मल्टीप्लाई करेंगे, तो मल्टीप्लाई बाय फाइव, तो हमारी टी की वैल्यू आ जाती है फिफ्टी, टेन फाइव जा फिफ्टी। तो ये हमारा आंसर हो गया, टी की वैल्यू फिफ्टी। तो हमारा जो सेवन्थ क्वेश्चन है वो इसमें दिया हुआ है। तो सेवन्थ क्वेश्चन क्या है, two x by three is equal to eighteen. तो हम इसमें क्या करेंगे, टू एक्स बाई थ्री, तो ये डिवाइड है तो इसको इधर ले जाके हम मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि two x is equal to eighteen, और जो थ्री अपॉन में था इधर जाके ये मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो एटीन थ्री जा, तो एटीन थ्री जा हमको मालूम है फिफ्टी फोर होता है। अब ये हो गया टू एक्स, लेकिन ये ध्यान रखिए अभी भी वैल्यू एक्स की नहीं आई है, टू एक्स की वैल्यू आई है। तो टू और एक्स ये आपस में मल्टीप्लाई हैं, तो इसको हम क्या करेंगे, एक्स इधर रखेंगे और फिफ्टी फोर बाय टू करेंगे, क्योंकि इधर मल्टीप्लाई है तो इधर आके डिवाइड होगा। अब ये टू के टेबल से कैंसिल हो सकती है वैल्यू, तो टू वन जा, टू टू जा फोर और टू सेवन जा। तो हमारा आंसर आता है x is equal to twenty seven.
इसके बाद एट्थ क्वेश्चन देखते हैं। तो एट्थ क्वेश्चन में one point six is equal to y by one point five. तो अगर इसमें आप ध्यान से देखें तो इसमें जो वेरिएबल है y, ये लेफ्ट हैंड से राइट हैंड साइड में, जबकि ये लेफ्ट हैंड साइड में होना चाहिए था। तो हम दोनों को रिप्लेस कर सकते हैं। तो अगर हम इसको रिप्लेस करेंगे तो y by one point five is equal to one point six. अब ये हम जानते हैं कि y की वैल्यू हमें निकालनी है, तो ये जो बाई में लिखा हुआ है नीचे अपॉन में 1.5, ये इधर जाके मल्टीप्लाई होगा क्योंकि यहाँ पे ये डिवाइड में है। तो y is equal to one point six into one point five. अब 1.6 और 1.5 को अगर आप इंटू करेंगे यानी कि गुना करेंगे आपस में, तो इसकी वैल्यू आएगी 2.40। तो y की जो वैल्यू है 2.40, इसको आप 2.4 भी लिख सकते हैं। तो ये हमारा आंसर हो। इसी तरह से अगर आप नाइन्थ क्वेश्चन देखें तो नाइन्थ क्वेश्चन भी इसी तरह से होगा। तो चलिए इसको देखते हैं। Seven x minus nine is equal to sixteen. तो सबसे पहले क्या करेंगे हम, सेवन एक्स माइनस नाइन, तो माइनस नाइन को हम पहले इधर ले जाएंगे तो फिर हमारा इधर ये डिजिट रह जाएगा। तो हम पहले लिखते हैं seven x is equal to sixteen, minus x इधर जाके प्लस हो जाएगा। तो सिक्सटीन और नाइन को प्लस करते हैं तो ट्वेंटी फाइव और इधर आएगा सेवन एक्स। अब सेवन एक्स में से सेवन को हमें हटाना है तो लेफ्ट हैंड में जो सेवन है इसको हम राइट साइड में लेके जाएंगे, तो एक्स इधर ही रहेगा और ट्वेंटी फाइव बाई सेवन आएगा, क्योंकि इधर मल्टीप्लाई में तो इधर आके ये डिवाइड होगा। अब ये किसी भी टेबल से कैंसिल नहीं होंगे तो इसलिए हमारा यही आंसर रहेगा। आप टेंथ क्वेश्चन देखते हैं। तो टेंथ क्वेश्चन भी इसी तरह से। तो टेंथ क्वेश्चन में क्या है, fourteen y minus eight is equal to thirteen. तो पहले जैसे हमने लास्ट क्वेश्चन में किया है, माइनस एट को राइट हैंड साइड में ले जाएंगे तो fourteen y is equal to thirteen और माइनस एट इधर आके हो जाएगा प्लस एट, तो थर्टीन प्लस में एट ये हो गया ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन, तो fourteen y is equal to twenty one. अब फोर्टीन को इधर लाएंगे तो y is equal to twenty one by fourteen, fourteen y है यानी कि यहाँ मल्टीप्लाई है तो इधर आके डिवाइड होगा। अब ये सेवन के टेबल से कैंसिल हो सकता है, सेवन टू जा सेवन थ्री जा, तो y की वैल्यू होगी थ्री बाई टू।
आप इसके बाद हमारा नेक्स्ट इलेवेंथ क्वेश्चन है, तो इलेवेंथ क्वेश्चन को देखते हैं। तो इलेवेंथ क्वेश्चन में क्या है, seventeen plus six p is equal to nine. तो इसमें हम क्या करेंगे, ये सेवनटीन को राइट हैंड साइड पे लेके जाएंगे पहले और सिक्स पी को अभी इधर ही रहने देंगे। तो six p is equal to nine और सेवनटीन इधर जाके माइनस में जाएगा, तो माइनस सेवनटीन। आप सेकंड स्टेप में क्या करेंगे, इन दोनों को हम माइनस करते हैं और हमें जानते हैं नाइन से सेवनटीन माइनस नहीं होगा, तो हम सेवनटीन से नाइन को माइनस कर देते हैं, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा एट, लेकिन एट आएगा माइनस में। तो इधर हमारी वैल्यू रहती है अभी सिक्स पी, तो six p is equal to minus eight. चलिए अब सिक्स पी से हम सिक्स को इधर ले आते हैं, तो सिक्स इधर मल्टीप्लाई में, तो इधर आके डिवाइड होगा, तो माइनस एट बाई सिक्स। अब ये टू के टेबल से कैंसिल भी हो सकते हैं, तो टू थ्री जा और टू फोर जा, यानी कि जो आंसर बनता है हमारा p is equal to minus four by three, क्योंकि माइनस एट में तो आंसर में माइनस लगाएंगे, तो ये हमारी वैल्यू आती है पी की माइनस फोर बाई थ्री। इसी तरह से ये लास्ट क्वेश्चन है, तो लास्ट क्वेश्चन को अगर हम सोल्व करें तो देखिए x by three plus one is equal to seven by fifteen. तो इसमें भी हम क्या करेंगे, पहले प्लस वन को इस तरफ ले जाएंगे, तो एक्स बाई थ्री को अभी इधर ही लिखते हैं सेवन बाई फिफ्टीन और प्लस वन जाके इधर हो जाएगा माइनस वन। अब इसको माइनस करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, अब स्टूडेंट आप जानते हैं जैसे seven by fifteen minus one है, तो ये नंबर इस तरह से अपॉन में लिखें तो हम इसको भी ऐसे ही अपॉन में करेंगे, तो माइनस वन बाय वन कर लेंगे। अब दूसरा काम हमें क्या करना है, एलसीएम निकालना होगा, तो फिफ्टीन और वन दोनों अलग अलग नंबर हैं, तो इनके पहले एलसीएम निकालेंगे माइनस करने के लिए, तो फिफ्टीन और वन का एलसीएम फिफ्टीन ही आएगा। अब फिफ्टीन के टेबल में फिफ्टीन कहाँ आता है, वन जा पे, तो सेवन को अगर वन से करेंगे तो सेवन ही आएगा। इसी तरह से वन को अगर वन के टेबल में देखेंगे फिफ्टीन कहाँ आता है, तो फिफ्टीन जो है फिफ्टीन टाइम्स पे आएगा, तो वन को भी हम फिफ्टीन से करेंगे तो फिफ्टीन आएगा। तो इस तरह से हमारा ये होता है x by three is equal to seven minus fifteen by fifteen. अब सेवन से फिफ्टीन को माइनस करेंगे तो ये तो होगा नहीं, तो हम क्या करेंगे फिफ्टीन से सेवन को माइनस करेंगे, तो हमारा आंसर आएगा माइनस एट अपॉन में फिफ्टीन। अभी इधर लेकिन हमारी एक्स बाई थ्री, तो थ्री की वैल्यू अभी इधर रहती है, तो इसको भी हमें अभी सोल्व करना है।
तो इसको जब हम सोल्व करेंगे तो क्या करेंगे, पहले थ्री को इस तरफ लेके जाएंगे, तो ये इधर डिवाइड में, तो इधर जाके मल्टीप्लाई होगा, तो x is equal to minus eight by fifteen, तो मल्टीप्लाई में ऐसे आएगा थ्री। तो अब ये थ्री के टेबल से कैंसिल हो सकता है, थ्री वन जा और थ्री फाइव जा, तो हमारा आंसर आ गया माइनस एट बाई फाइव। तो x is equal to minus eight by five. तो इस तरह से हमारी पूरी एक्सरसाइज जो है सोल्व हो गई। तो चलिए स्टूडेंट, आप इसकी आप प्रैक्टिस कीजिए। अब नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं नेक्स्ट एक्सरसाइज लेके फिर से मिलता हूँ। तब तक के लिए बाय।